Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो गाइज़ आज की क्लास में हम प्रैक्टिस करेंगे कुछ वर्ड मीनिंग की जो बहुत ही बेसिक और इम्पोर्टेंट हैं, ठीक है, जो आपके इंग्लिश बोलने में बहुत काम आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इरिटेट, इरिटेट का मतलब होता है चिढ़ाना। अपोजिट का मतलब होता है उल्टा। हेजिटेट, हिचकिचाना। रिपीट, दोहराना। क्यूरियस, जिज्ञासु, जिसे जानने की इच्छा हो। क्यूरियस, जिज्ञासु। एरोगेंट, घमंडी। एरोगेंट, घमंडी। जीनियस, बुद्धिमान। जीनियस, बुद्धिमान। गेस्ट, मेहमान। सडनली, अचानक। सिंपैथी, हमदर्दी। सिंपैथी का मतलब होता है हमदर्दी। नेक्स्ट है हमारा करेज, हिम्मत। इंस्पायर, प्रेरित करना। इंस्पायर, प्रेरित करना। कंसर्न, चिंता। कंसर्न, चिंता। गार्बेज, कचरा। शाय, शर्मीला। ऑलमोस्ट, लगभग। एक्चुअली, दरअसल। शो ऑफ, दिखावा करना। पर्पस, इरादा। मैनेज, संभालना। मिस्टेक, गलती। सिली, बेवकूफ़। इन्फॉर्म, सूचना देना। नेक्स्ट वर्ड है जो है हमारा लायर, झूठा। क्राइम, अपराध। सेल्फिश का मतलब होता है मतलबी। स्ट्रगल, संघर्ष करना। फाइंड आउट, पता लगाना। सिक्योर, सुरक्षित। अप्रूव, मंजूर करना। रिग्रेट, पछताना। थ्रेड, धागा। क्राइसिस, संकट काल। टॉकेटिव का मतलब होता है बातूनी। टॉकेटिव, बातूनी। कंफ्यूज्ड, उलझा हुआ। कंफ्यूज्ड, उलझा हुआ। ग्रेटिट्यूड का मतलब होता है आभार। ग्रेटिट्यूड, आभार। प्रोटेस्ट, विरोध करना। विरोध करना। स्टैमर, हकलाना। स्टैमर, हकलाना। समहाउ, किसी तरह। समहाउ, किसी तरह। एंजाइटी, चिंता। अराइवल, पहुंचना। इक्वल, बराबर। स्किप, छोड़ना। स्किप का मतलब होता है छोड़ना। नेक्स्ट वर्ड है जो है हमारा स्पेंड, मतलब होता है बिताना। सफोकेशन, घुटन। सफोकेशन, घुटन। पैशन, जुनून। कन्वर्ट, बदलना। टारगेट, लक्ष्य। पीस, सुकून। एनफ, काफ़ी। पोस्टपोन, टालना। एडवाइस, सलाह।
एग्री सहमत। ब्रेव बहादुर। काइंड दयालु। स्कैम घोटाला। सिन पाप। डस्की सांवला। क्लेवर क्लेवर का मतलब होता है चालाक। क्लेवर मीन्स चालाक। थीफ थीफ का मीनिंग होता है चोर। चोर। बेट शर्त लगाना। बेट शर्त लगाना। इंफॉर्मेशन जानकारी। इंफॉर्मेशन जानकारी। एम्प्टी खाली। एम्प्टी का मतलब होता है खाली। नाउ अ डेज आजकल। नाउ ए डेज आजकल। टुनाइट आज रात। टुनाइट आज रात। मिसगाइड मिसगाइड का मतलब होता है बहकाना। कंट्रोवर्सी कंट्रोवर्सी का मतलब होता है विवाद। कंट्रोवर्सी विवाद। सेटिस्फाइड संतुष्ट। सेटिस्फाइड संतुष्ट। प्लेजर आनंद। प्लेजर का मतलब होता है आनंद। माइजर माइजर का मतलब होता है कंजूस। माइजर मीन्स कंजूस। लर्न सीखना। लर्न का मतलब होता है सीखना। आस्क पूछना। आस्क पूछना। ब्रेक तोड़ना। ब्रेक तोड़ना। कैच पकड़ना। कैच पकड़ना। इंसल्ट अपमान करना। इंसल्ट का मतलब होता है अपमान करना। ऑनर ऑनर का मतलब होता है सम्मान। ऑनर सम्मान। अर्न कमाना। अर्न कमाना। हाइड छिपाना। हाइड छिपाना। फियर डर। फियर डर। गिव देना। गिव देना। एब्यूज गाली देना। एब्यूज गाली देना। अलाउ अनुमति देना। अलाउ अनुमति देना। बोरो उधार लेना। बोरो उधार लेना। ब्रीथ सांस लेना। ब्रीथ सांस लेना। डेकोरेट सजाना। ड्रिंक पीना। फील महसूस करना। फील का मतलब होता है महसूस करना। ऑफन अक्सर। ऑफन अक्सर। हार्डली मुश्किल से। मुश्किल से। ऑलवेज हमेशा। ऑलवेज हमेशा। समटाइम्स कभी कभी। समटाइम्स कभी कभी। टुगेदर साथ में। टुगेदर साथ में। एनीवन कोई भी। एनीवन कोई भी। लिटरली सचमुच। लिटरली सचमुच।
परिवार फैमिली, परिवार फैमिली। आखिरी फाइनल, आखिरी फाइनल। वरना अदरवाइज, वरना अदरवाइज। समाज सोसाइटी, समाज सोसाइटी। साबित करना प्रूव, साबित करना प्रूव। भूकंप अर्थक्वेक, भूकंप अर्थक्वेक। भूख हंगर, भूख हंगर। उबाऊ बोरिंग, उबाऊ बोरिंग। बांटना शेयर, बांटना शेयर। नाश्ता ब्रेकफास्ट, नाश्ता ब्रेकफास्ट। मतलब होना मीन, मतलब होना मीन। सुधार प्रोग्रेस, सुधार प्रोग्रेस। साधारण या सामान्य कॉमन, साधारण या सामान्य कॉमन। आज़ाद या आत्मनिर्भर इंडिपेंडेंट, आज़ाद या आत्मनिर्भर इंडिपेंडेंट। अतिरिक्त एडिशनल, अतिरिक्त एडिशनल। लक्ष्य टारगेट, लक्ष्य टारगेट। पंख विंग्स, पंख विंग्स। बंजर बैरन, बंजर बैरन। नियम रूल, नियम रूल। आभूषण ज्वेलरी, आभूषण ज्वेलरी। साथ लाना ब्रिंग, साथ लाना ब्रिंग। कई बार मैनी टाइम्स, कई बार मैनी टाइम्स। तीव्र इच्छा तमन्ना डिजायर, तीव्र इच्छा या तमन्ना डिजायर। ऊपर उठाना लिफ्ट, ऊपर उठाना लिफ्ट। घरेलू हाउस होल्ड, घरेलू हाउस होल्ड। उत्सुक ईगर, उत्सुक ईगर। फेफड़े लंग्स, फेफड़े लंग्स। किनारा या फिर तट कोस्ट, किनारा या तट कोस्ट। मुहावरा फ्रेज, मुहावरा फ्रेज। रेत सैंड, रेत सैंड। मिट्टी सॉइल। तापमान टेम्परेचर, तापमान टेम्परेचर। उंगली फिंगर, उंगली फिंगर। अंगूठा थंब, अंगूठा थंब। दुश्मन एनिमी, दुश्मन एनिमी। प्रधान या प्रमुख चीफ, प्रधान या प्रमुख चीफ। युद्ध या संघर्ष करना बैटल, युद्ध या संघर्ष करना बैटल। सनकी या फिर पागल इंसेन, सनकी पागल इंसेन। डर फियर, डर फियर। कैदी प्रिजनर, कैदी prisoner. Jail prison, jail prison.
डरा हुआ स्केयर्ड, डरा हुआ स्केयर्ड। डरावना स्केरी, डरावना स्केरी। पवित्र होली, पवित्र होली। धुंधला ब्लर, धुंधला ब्लर। साफ क्लियर, साफ क्लियर। उत्तराधिकारी एयर, उत्तराधिकारी एयर। दुख का कारण बने, दुख का कारण बने। वरदान बून, वरदान बून। धुंधला या फिर सांवला डस्की, धुंधला या फिर सांवला डस्की। मरा हुआ डेड, मरा हुआ डेड। जिंदा अलाइव, जिंदा अलाइव। ज़रूरी एसेंशियल, ज़रूरी एसेंशियल। ग्राहक या फिर खरीदार कस्टमर, ग्राहक खरीदार कस्टमर। विवशता मजबूरी कंपल्शन, विवशता मजबूरी कंपल्शन। घबराहट व्याकुलता एजिटेशन, घबराहट या फिर व्याकुलता एजिटेशन। फिजूल खर्च लैविश, फिजूल खर्च लैविश। पहचानना रिकॉग्नाइज, पहचानना रिकॉग्नाइज। कचरा ट्रैश वेस्ट, कचरा ट्रैश वेस्ट। चौड़ा वाइड, चौड़ा वाइड। दवाई मेडिसिन, दवाई मेडिसिन। बेहतर बेटर, बेहतर बेटर। विचार आइडिया, विचार आइडिया। रखना पुट, रखना पुट। बीमार सिक, बीमार सिक। उठाना पिक ऑफ, उठाना पिक ऑफ। से भरा हुआ फुल ऑफ, से भरा हुआ फुल ऑफ। शायद मे बी, शायद मे बी। नुकीला या फिर तेज शार्प, नुकीला तेज शार्प। रजाई क्विल्ट, रजाई क्विल्ट। कोई एक एनीवन, कोई एक एनीवन। कुछ सम, कुछ सम। नाराज होना एनॉय, नाराज होना एनॉय। आगे बढ़ना प्रोसीड, आगे बढ़ना प्रोसीड। गिरफ्तार करना अरेस्ट, गिरफ्तार करना अरेस्ट। पूछताछ करना इंक्वायर, पूछताछ करना इंक्वायर। जासूसी करना स्पाई, जासूसी करना स्पाई। थप्पड़ मारना स्लैप, थप्पड़ मारना स्लैप। भाग्यशाली फॉर्चुनेट, भाग्यशाली फॉर्चुनेट। भाग्यशाली भागना, पलायना करना, स्केप। भागना, पलायना करना, स्केप। बनावटी, गिमिकी। बनावटी, गिमिकी। घूरना, स्टेयर। घूरना, स्टेयर। लाभदायक, लुक्रेटिव। लाभदायक, लुक्रेटिव। सांत्वना देना, कंसोल। सांत्वना देना, कंसोल। बर्बाद, रूअन। बर्बाद, रूअन। अपमान करना, इंसल्ट। अपमान करना, इंसल्ट। ज़ोर से, लाउडली। ज़ोर से, लाउडली। पर्दा, कर्टन। पर्दा, कर्टन। फरिश्ता, एंजल। फरिश्ता, एंजल। एकता, यूनिटी। एकता, यूनिटी। खतरनाक, डेंजरस। खतरनाक, डेंजरस। परेशान करना, बॉदर। परेशान करना, बॉदर। रातों रात, ओवरनाइट। रातों रात, ओवरनाइट। सूचित करना, इन्फॉर्म। सूचित करना, इन्फॉर्म। याद दिलाना, रिमाइंड। याद दिलाना, रिमाइंड। चलाना, ड्राइव। चलाना, ड्राइव। खर्राटे भरना, स्नोर। खर्राटे भरना, स्नोर। दिलचस्प, इंटरेस्टिंग। दिलचस्प, इंटरेस्टिंग। पसंद करना, लाइक। पसंद करना, लाइक। हथियार, वेपन। हथियार, वेपन। मोड़ना, ट्विस्ट। मोड़ना, ट्विस्ट। हँसी, लाफ्टर। हँसी, लाफ्टर। हद, लिमिट। हद, लिमिट। आधी रात, मिडनाइट। आधी रात, मिडनाइट। संकट, क्राइसिस। संकट, क्राइसिस। मोच, स्प्रेन। मोच, स्प्रेन। बुखार, फीवर। बुखार, फीवर। मुश्किल से, हार्डली। मुश्किल से, हार्डली। विश्वास या फिर भरोसा, कॉन्फिडेंस। विश्वास, भरोसा, कॉन्फिडेंस। अनुमान लगाना, एस्टिमेट। अनुमान लगाना, एस्टिमेट। धैर्य, सब्र, पेशेंस। धैर्य, सब्र, पेशेंस। शर्मिंदा, अशेम्ड। शर्मिंदा, अशेम्ड। कचरा, ट्रैश। कचरा, ट्रैश। निराश, अपसेट। निराश, अपसेट। घमंडी, हॉटी। घमंडी, हॉटी। लालची, ग्रीडी। लालची, ग्रीडी। दूर, फार। दूर, फार। फैसला, डिसीजन। फैसला, डिसीजन। परोसना, सर्व। परोसना, सर्व। अनजान, इग्नोरेंट। अनजान, इग्नोरेंट। इंसानियत, ह्यूमैनिटी। इंसानियत, ह्यूमैनिटी।
कमी ड्रॉबैक कमी ड्रॉबैक। बहुत बड़ा मैसिव बहुत बड़ा मैसिव। सावधान अलर्ट सावधान अलर्ट। छींकना स्नीज छींकना स्नीज। सुरक्षित सिक्योर सुरक्षित सिक्योर। मतलबी सेल्फिश मतलबी सेल्फिश। अंगूठी रिंग अंगूठी रिंग। जुर्माना फाइन जुर्माना फाइन। बचाना सेव बचाना सेव। उबालना बॉयल उबालना बॉयल। कब्र ग्रेव कब्र ग्रेव। समारोह फ़ंक्शन समारोह फ़ंक्शन। धुआँ स्मोक धुआँ स्मोक। घसीटना ड्रैग घसीटना ड्रैग। नापसंद करना डिसलाइक नापसंद करना डिसलाइक। चमकदार ब्राइट चमकदार ब्राइट। टालमटोल इवेजन टालमटोल इवेजन। बौना ड्वार्फ बौना ड्वार्फ। सुई नीडल सुई नीडल। पूजा वर्शिप पूजा वर्शिप। पेटू ग्लटन पेटू ग्लटन। अन्याय इनजस्टिस अन्याय इनजस्टिस। मुसीबत ट्रबल मुसीबत ट्रबल। विशेषताएँ फीचर्स विशेषताएँ फीचर्स। जानलेवा फैटल जानलेवा फैटल। आरामदायक कोजी आरामदायक कोजी। स्वागत वेलकम स्वागत वेलकम. चाहना एस्पायर चाहना एस्पायर। ताना या फिर व्यंग सरकेज़म ताना या फिर व्यंग सरकेज़म। दर्शक ऑडियंस दर्शक ऑडियंस। चबूतरा प्लेटफॉर्म चबूतरा प्लेटफॉर्म। प्रदूषण पॉल्यूशन प्रदूषण पॉल्यूशन। पर्यावरण इन्वायरमेंट पर्यावरण इन्वायरमेंट। सामग्री मटेरियल सामग्री मटेरियल। मान सम्मान रिस्पेक्ट मान सम्मान रिस्पेक्ट। प्रक्रिया प्रोसीजर प्रक्रिया प्रोसीजर। बेचैन होना रेस्टलेस बेचैन होना रेस्टलेस। परिवहन ट्रांसपोर्टेशन परिवहन ट्रांसपोर्टेशन। सुरंग टनल सुरंग टनल। सहन शक्ति स्टैमिना सहन शक्ति स्टैमिना। प्रतिबंधक रिस्ट्रिक्शंस प्रतिबंधक रिस्ट्रिक्शंस। उत्साहित करना मोटिवेट उत्साहित करना मोटिवेट। जाति कास्ट जाति कास्ट। कोई नहीं नोबडी कोई नहीं नोबडी।
घमौरियाँ, प्रिकली हीट या फिर हम कहेंगे हीट रैश। प्रिकली हीट या फिर हम कहेंगे हीट रैश। फोड़ा, बॉयल। फोड़ा, बॉयल। फुंसी, पिंपल। फुंसी, पिंपल। मुहासा, एक्नी। मुहासा, एक्नी। फफोला, ब्लिस्टर। फफोला, ब्लिस्टर। मवाद, पस। मवाद, पस। पेट दर्द, स्टमक एक। पेट दर्द, स्टमक एक। पीठ और कमर दर्द, बैक एक। पीठ और कमर दर्द, बैक एक। सर दर्द, हेडेक। सर दर्द, हेडेक। कान दर्द, ईयर एक। कान दर्द, ईयर एक। दांत दर्द, टूथ एक। दांत दर्द, टूथ एक। आंखों पर जोर, आई स्ट्रेन। आंखों पर जोर, आई स्ट्रेन। पाचन, हाजमा, डाइजेशन। पाचन या फिर हाजमा, डाइजेशन। जलन, इरिटेशन। जलन, इरिटेशन। घुटन, सफोकेशन। घुटन, सफोकेशन। खुजली या फिर खाज, इसे हम कहेंगे इच और स्क्रैच। खुजली या फिर खाज, इसे हम कहते हैं इंग्लिश में इच और स्क्रैच। गलसुआ, गलसुआ जो बच्चों के गर्दन में हो जाता है, बच्चों का गला जो है सूज जाता है, उसे हम कहते हैं गलसुआ। इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे मम्प्स। गलसुआ, मम्प्स। खसरा या फिर चेचक, मीजल्स। खसरा या फिर चेचक, मीजल्स। लकवा, पैरालिसिस। लकवा, पैरालिसिस। मुंह का छाला, माउथ अल्सर। मुंह का छाला, माउथ अल्सर। पेट का छाला, स्टमक अल्सर। पेट का छाला, स्टमक अल्सर। मोच, स्प्रेन या फिर आप कह सकते हैं स्ट्रेन। मोच, स्प्रेन या फिर आप कह सकते हैं स्ट्रेन। सूजन, स्वेलिंग। सूजन, स्वेलिंग। घाव, गैश। घाव, गैश। खरोच, ग्रेज। खरोच, ग्रेज। गुमड़ा, बम्प। गुमड़ा, बम्प। गुमटा, ब्रूज। गुमटा, ब्रूज। जुकाम, कोल्ड। जुकाम, कोल्ड। खांसी, कफ। खांसी, कफ। बुखार, फीवर। बुखार, फीवर।
खराश, सोर थ्रोट, खराश, सोर थ्रोट। दस्त, डायरिया, दस्त, डायरिया। उल्टी, वॉमिट, उल्टी, वॉमिट। उबकाई, नौसिया, उबकाई, नौसिया। चक्कर, डिजीनेस, चक्कर, डिजीनेस। बदहजमी या फिर अपच, इसको हम बोलेंगे इंग्लिश में इंडाइजेशन। बदहजमी या फिर अपच, इसको हम इंग्लिश में बोलेंगे इंडाइजेशन। कपड़ा, कपड़ा को हम इंग्लिश में बोलते हैं क्लोथ, कपड़ा क्लोथ। बाजार, मार्केट, बाजार, मार्केट। तोता, पैरट, तोता, पैरट। बाघ, टाइगर, बाघ, टाइगर। शेर, लायन, शेर, लायन। लोमड़ी, फॉक्स, लोमड़ी, फॉक्स। अखबार, न्यूज़पेपर, अखबार, न्यूज़पेपर। बुरा, बैड, बुरा, बैड। बिस्तर, बेड, बिस्तर, बेड। नाम, नेम, नाम, नेम। अच्छा, गुड, अच्छा, गुड। शाम, इवनिंग, शाम, इवनिंग। प्रातः या फिर सुबह, मॉर्निंग, प्रातः या फिर सुबह, मॉर्निंग। चावल, राइस, चावल, राइस। मांस, मीट, मांस, मीट। अंडा, एग, अंडा, एग। फर्श, फ्लोर, फर्श, फ्लोर। आटा, फ्लावर, आटा, फ्लावर। डबल रोटी, ब्रेड, डबल रोटी, ब्रेड। नमक, सॉल्ट, नमक, सॉल्ट। कमरा, रूम, कमरा, रूम। दरवाज़ा, डोर, दरवाज़ा, डोर। खिड़की, विंडो, खिड़की, विंडो। छत, रूफ, छत, रूफ। इमारत, बिल्डिंग, इमारत, बिल्डिंग। कार्यालय, ऑफिस, कार्यालय, ऑफिस। दुकान, शॉप, दुकान, शॉप। सड़क, रोड, सड़क, रोड। कमीज, शर्ट, कमीज, शर्ट। पानी, वाटर, पानी, वाटर। भोजन, फूड, भोजन, फूड। खाना, ईट, खाना, ईट। पीना, ड्रिंक, पीना, ड्रिंक।
किताब, बुक, किताब, बुक। कीमत, प्राइस, कीमत, प्राइस। सब्जियाँ, वेजिटेबल्स, सब्जियाँ, वेजिटेबल्स। फल, फ्रूट, फल, फ्रूट। खिलौना, टॉय, खिलौना, toy. Coat, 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 coat. Tall, tall का मतलब होता है लंबा। टॉल, टॉल मीन्स लंबा। शॉर्ट, शॉर्ट का मतलब होता है छोटा। शॉर्ट, छोटा। ब्रदर, ब्रदर का मतलब होता है भाई। ब्रदर, भाई। सिस्टर, सिस्टर का मतलब होता है बहन। सिस्टर, बहन। से, से का मतलब होता है कहना। से, कहना। टेल, टेल का मतलब होता है बताना। टेल, बताना। पावर, पावर का मतलब होता है शक्ति। पावर, शक्ति। प्लान, योजना। प्लान का मतलब होता है योजना। सी, सी का मतलब होता है देखना। सी, देखना। रीजन, रीजन का मतलब होता है कारण। रीजन, कारण। समवन, समवन का मतलब होता है कोई। समवन, कोई। समटाइम्स, कभी कभी। समटाइम, कभी कभी। स्वीट, स्वीट का मतलब होता है मीठा। स्वीट, मीठा। सावर, सावर का मतलब होता है खट्टा। सावर मीन्स खट्टा। टीच, टीच का मतलब होता है सिखाना। टीच, सिखाना। लर्न, लर्न का मतलब होता है सीखना। लर्न, सीखना। टाउन, टाउन का मतलब होता है नगर। टाउन, नगर। विलेज, विलेज का मतलब होता है गांव। विलेज, गांव। यूजफुल, यूजफुल का मतलब होता है उपयोगी। यूजफुल, उपयोगी। यूजलेस, यूजलेस का मतलब होता है बेकार। यूजलेस, बेकार। वॉर, वॉर का मतलब होता है जंग। वॉर, जंग। पीस, पीस का मतलब होता है शांति। पीस, शांति। विंटर, विंटर का मतलब होता है सर्दी। विंटर, सर्दी। समर, गर्मी। समर का मतलब होता है गर्मी। इनसाइड, इनसाइड का मतलब होता है अंदर। इनसाइड, अंदर। आउटसाइड, आउटसाइड का मतलब होता है बाहर। आउटसाइड, बाहर। लाइट, लाइट का मतलब होता है प्रकाश। लाइट, प्रकाश। डार्कनेस, डार्कनेस का मतलब होता है अंधकार। डार्कनेस, अंधकार। रिस्पेक्ट, रिस्पेक्ट का मतलब होता है आदर। रिस्पेक्ट, आदर। डिसरिस्पेक्ट, अनादर। डिसरिस्पेक्ट इसका मतलब होता है अनादर।
मोर मोर मीन्स अधिक। मोर का मतलब अधिक। लेस लेस का मतलब होता है कम। लेस कम। वेल्दी वेल्दी का मतलब होता है धनवान। वेल्दी धनवान। पॉवर्टी पॉवर्टी का मतलब होता है गरीबी। पॉवर्टी गरीबी। ईस्ट ईस्ट का मतलब होता है पूर्व। ईस्ट पूर्व। वेस्ट पश्चिम। वेस्ट का मतलब होता है पश्चिम। यंग जवान। यंग जवान। ओल्ड बूढ़ा। ओल्ड ओल्ड का मतलब होता है बूढ़ा। ब्रेव ब्रेव मीन्स होता है बहादुर। ब्रेव बहादुर। ऑब्जेक्ट वस्तु। ऑब्जेक्ट को कहते हैं हम वस्तु। रिंग रिंग को हम कहते हैं अंगूठी। रिंग अंगूठी। विंड हवा। विंड हवा। प्लांट प्लांट को कहते हैं हम पौधा। प्लांट पौधा। स्मोक स्मोक का मतलब होता है धुआँ। स्मोक धुआँ। लेफ़्ट लेफ़्ट का मतलब होता है बायां और राइट राइट का मतलब होता है दायां। राइट मतलब दायां। स्लो स्लो का मतलब होता है धीरे। स्लो धीरे। फास्ट तेज। फास्ट तेज। थिक मोटा। थिक को हम कहते हैं मोटा। और थिन मतलब होता है पतला। थिन पतला। बिफोर पहले। बिफोर पहले। आफ्टर आफ्टर का मतलब होता है बाद में। आफ्टर बाद में। स्पीक स्पीक का मतलब होता है बोलना। स्पीक बोलना। लिसन सुनना। लिसन का मतलब होता है सुनना। कोल्ड कोल्ड का मतलब होता है ठंडा। कोल्ड मतलब ठंडा। हॉट हॉट का मतलब होता है गर्म। हॉट गर्म। न्यू न्यू का मतलब होता है नया। न्यू नया। ओल्ड ओल्ड का मतलब होता है पुराना। ओल्ड पुराना। हैप्पी हैप्पी का मतलब होता है खुश। हैप्पी खुश। सैड सैड का मतलब होता है उदास। सैड उदास। स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग का मतलब होता है मज़बूत। वीक वीक को कहते हैं हम कमज़ोर। वीक कमज़ोर। गुड अच्छा। गुड का मतलब होता है अच्छा। बैड को हम कहते हैं बुरा। बैड बुरा। राइट राइट का मतलब होता है सही। राइट सही। रॉन्ग रॉन्ग का मतलब होता है गलत। रॉन्ग गलत। बिग बिग का मतलब होता है बड़ा। बिग बड़ा। स्मॉल स्मॉल का मतलब होता है छोटा। स्मॉल छोटा। रिच रिच का मतलब होता है अमीर। रिच अमीर। पुअर पुअर का मतलब होता है गरीब। पुअर गरीब। वेयर वेयर का मतलब होता है कहाँ। वेयर कहाँ। हुज का मतलब होता है किसका। हुज किसका। वर्ड वर्ड का मतलब होता है शब्द। वर्ड शब्द। राइट राइट का मतलब होता है लिखना। राइट लिखना। से से का मतलब होता है कहना। से कहना।
नाउ नाउ का मतलब होता है अभी। नाउ अभी। रीड रीड का मतलब होता है पढ़ना। रीड पढ़ना। लर्न लर्न का मतलब होता है सीखना। लर्न सीखना। मीट मीट का मतलब होता है मिलना। मीट मिलना। से से का मतलब होता है बोलना। से बोलना। ही ही का मतलब होता है वह, और ही हम यूज़ करेंगे लड़के के लिए, ठीक है? और शी शी का मतलब भी होता है वह, शी लेकिन हम लड़की के लिए यूज़ करते हैं। डोर डोर का मतलब होता है दरवाज़ा, डोर दरवाज़ा। क्लाउड क्लाउड का मतलब होता है बादल, क्लाउड बादल। थ्रो थ्रो का मतलब होता है फेंकना, थ्रो फेंकना। विन विन का मतलब होता है जीतना, विन जीतना। ऐड ऐड का मतलब होता है जोड़ना, ऐड जोड़ना। बैड बैड का मतलब होता है खराब, बैड खराब। बाय बाय का मतलब होता है खरीदना, बाय खरीदना। चेंज चेंज का मतलब होता है बदलना, चेंज बदलना। सिटी सिटी का मतलब होता है शहर, सिटी शहर। क्राई क्राई का मतलब होता है रोना, क्राई रोना। कट कट का मतलब होता है काटना, कट काटना। तो गाइस अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लाती रहूँ तो आपको पता चलता रहे, ठीक है? चलिए आगे बढ़ते हैं। डीप डीप का मतलब होता है गहरा, डीप गहरा। डाउन डाउन का मतलब होता है नीचे, डाउन नीचे। फार फार का मतलब होता है दूर, फार दूर। गोल्ड गोल्ड का मतलब होता है सोना, गोल्ड सोना। होप होप का मतलब होता है आशा, होप आशा। कीप कीप का मतलब होता है रखना, कीप रखना। लुक लुक का मतलब होता है देखना, लुक देखना। ड्राइव ड्राइव का मतलब होता है चलाना, ड्राइव चलाना। एनी एनी का मतलब होता है कोई भी, एनी कोई भी। गिव गिव का मतलब होता है देना, गिव देना। आई आई का मतलब होता है मैं, आई मैं। कॉल कॉल का मतलब होता है बुलाना, कॉल बुलाना। ऑलवेज ऑलवेज का मतलब होता है हमेशा, ऑलवेज हमेशा। शुड शुड का मतलब होता है चाहिए, शुड चाहिए। इज इज का मतलब होता है है, इज है। वॉज वॉज का मतलब होता है था, वॉज था। वी वी का मतलब होता है हम, वी हम। यू का मतलब होता है तुम, यू तुम। देयर का मतलब होता है उनका, देयर उनका।
देम का मतलब होता है उन्हें। देम उन्हें। एवरीवन एवरीवन का मतलब होता है सब लोग। एवरीवन सब लोग। नो वन नो वन का मतलब होता है कोई नहीं। नो वन कोई नहीं। टुडे टुडे का मतलब होता है आज। टुडे आज। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट का मतलब होता है लगभग। ऑलमोस्ट लगभग। बिकॉज़ बिकॉज़ का मतलब होता है क्योंकि। बिकॉज़ क्योंकि। फॉर के लिए। फॉर को हम बोलेंगे के लिए। टेक टेक का मतलब होता है लेना। टेक लेना। आस्क का मतलब होता है पूछना। आस्क पूछना। योर योर का मतलब होता है तुम्हारा। योर तुम्हारा। डू डू का मतलब होता है करना। डू करना। विच विच का मतलब होता है कौन सा। कौन सा। वॉट वॉट का मतलब होता है क्या। वॉट क्या। आफ्टर आफ्टर का मतलब होता है के बाद। आफ्टर के बाद। बिफोर बिफोर का मतलब होता है के पहले। बिफोर के पहले। फायर फायर का मतलब होता है आग। फायर आग। मोर मोर का मतलब होता है अधिक। मोर अधिक। ओनली ओनली का मतलब होता है केवल। ओनली केवल। सी सी का मतलब होता है देखना। सी देखना। स्काई स्काई का मतलब होता है आकाश। स्काई आकाश। टेल टेल का मतलब होता है बताना। टेल बताना। ओपन ओपन का मतलब होता है खोलना। ओपन खोलना। मेक मेक का मतलब होता है बनाना। मेक बनाना। माइन माइन का मतलब होता है मेरा। माइन मेरा। पुट पुट का मतलब होता है रखना। पुट रखना। न्यू न्यू का मतलब होता है नया। न्यू नया। ओल्ड ओल्ड का मतलब होता है पुराना। ओल्ड पुराना। वेन वेन का मतलब होता है कब। वेन कब। हु का मतलब होता है कौन। हु कौन। हेयर हेयर का मतलब होता है यहाँ। हेयर यहाँ। देयर देयर का मतलब होता है वहाँ। देयर वहाँ। टॉल टॉल का मतलब होता है लंबा। टॉल लंबा। शिप शिप का मतलब होता है जहाज़। शिप जहाज़। रेस्ट रेस्ट का मतलब होता है आराम। रेस्ट आराम। लिटिल लिटिल का मतलब होता है थोड़ा। लिटिल थोड़ा। नो नो का मतलब होता है जानना। नो जानना। हिट हिट का मतलब होता है मारना। हिट मारना। फॉल फॉल का मतलब होता है गिरना। फॉल गिरना। लार्ज लार्ज का मतलब होता है विशाल। लार्ज विशाल। रेडी रेडी का मतलब होता है तैयार होना। रेडी तैयार होना। हैप्पी हैप्पी का मतलब होता है खुश। हैप्पी खुश। ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल का मतलब होता है सुंदर। ब्यूटीफुल सुंदर। प्ले प्ले का मतलब होता है खेलना। प्ले खेलना। अगेन फिर से। अगेन का मतलब होता है फिर से।
कंट्री, कंट्री का मतलब होता है देश, कंट्री देश। ग्रो, ग्रो का मतलब होता है बढ़ना, ग्रो बढ़ना। क्रॉस, क्रॉस का मतलब होता है पार करना, क्रॉस पार करना। माउंटेन, माउंटेन का मतलब होता है पर्वत, माउंटेन पर्वत। टुगेदर, टुगेदर का मतलब होता है साथ में, टुगेदर साथ में। आइडिया, आइडिया का मतलब होता है विचार, आइडिया विचार। राउंड, राउंड का मतलब होता है गोल, राउंड गोल। पानीपुरी, पानीपुरी को हम इंग्लिश में बोलते हैं वाटर बॉल्स, वाटर बॉल्स। पकौड़े, पकौड़े को हम इंग्लिश में बोलेंगे फ्रिटर्स, फ्रिटर्स। समोसा, समोसे को हम इंग्लिश में बोलेंगे रिसोल, रिसोल। मट्ठा, मट्ठे को हम इंग्लिश में बोलेंगे W H E Y whey, whey, ठीक है। मालपुआ, मालपुए को हम इंग्लिश में बोलते हैं पैन केक, पैन केक। छाछ, छाछ को हम इंग्लिश में बोलेंगे बटर मिल्क, छाछ मतलब बटर मिल्क। गुलगुले, गुलगुले को हम इंग्लिश में बोलते हैं bun, B U N bun, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नमकीन, नमकीन को हम इंग्लिश में बोलते हैं क्रिस्प सॉल्टी, क्रिस्प सॉल्टी, ठीक है। जलेबी, जलेबी को हम इंग्लिश में बोलते हैं funnel cake, funnel cake. Chutney, chutney को हम इंग्लिश में बोलेंगे सॉस, चटनी सॉस। मलाई, मलाई को हम इंग्लिश में बोलते हैं क्रीम, मलाई मतलब क्रीम, ठीक है। घी, घी को हम इंग्लिश में बोलते हैं क्लैरिफाइड बटर, क्लैरिफाइड बटर। मीठी चटनी, मीठी चटनी को हम इंग्लिश में बोलेंगे स्वीट सॉस, स्वीट सॉस। खट्टी चटनी, खट्टी चटनी को हम इंग्लिश में बोलेंगे सावर सॉस, सावर सॉस। पकवान, पकवान को हम इंग्लिश में कहते हैं ड्रेस्ड फूड, ड्रेस्ड फूड। रायता, रायते को हम इंग्लिश में बोलेंगे mixed curd, mixed curd. Kachori, kachori को हम इंग्लिश में बोलते हैं P I E pie, P I E pie. By mistake, by mistake का मतलब होता है गलती से। इनफैक्ट वास्तव में। आई डोंट केयर मुझे परवाह नहीं। एवरीथिंग इज फाइन सब कुछ ठीक है। मे बी हो सकता है।
गो इनसाइड अंदर जाओ। इट्स योर वर्क यह तुम्हारा काम है। प्ले विथ मी मेरे साथ खेलो। फॉलो हिम उसका पीछा करो। एक्सीलेंट बहुत बढ़िया। कीप इट अप जारी रखें। टेक इट ईजी आराम से। अप टू डेट समय के साथ। आई नीड योर हेल्प मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। शो मी अगेन मुझे फिर से दिखाओ। नथिंग मोर बस और कुछ नहीं। I will try my best मैं पूरी कोशिश करूँगा। डिसाइड एंड टेल मी फैसला करो और मुझे बताओ। लेट मी गो मुझे जाने दो। दैट्स एनफ बस काफ़ी है। सम सम का मतलब होता है कुछ। ऑल ऑल का मतलब होता है सब। ऑल मीन्स सब। ऑलवेज का मतलब होता है हमेशा। ऑलवेज मतलब हमेशा। नेवर नेवर का मतलब होता है कभी नहीं। नेवर कभी नहीं। समटाइम्स समटाइम्स का मतलब होता है कभी कभी। समटाइम्स कभी कभी। ऑफन ऑफन का मतलब होता है अक्सर। ऑफन अक्सर। फॉर के लिए। फॉर फॉर का मतलब होता है के लिए। विथ विथ का मतलब होता है के साथ। विथ के साथ। टुवर्ड्स टुवर्ड्स का मतलब होता है की ओर। टुवर्ड्स मतलब की ओर। इनसाइड इनसाइड का मतलब होता है अंदर। इनसाइड मतलब अंदर। आउटसाइड आउटसाइड का मतलब होता है बाहर। आउटसाइड मतलब बाहर। स्टेयर्स स्टेयर्स का मतलब होता है सीढ़ियाँ। स्टेयर्स सीढ़ियाँ। डोर डोर का मतलब होता है दरवाज़ा। डोर दरवाज़ा। विंडो विंडो का मतलब होता है खिड़की। विंडो मतलब खिड़की। टेबल टेबल का मतलब होता है मेज। टेबल मेज। अलमीरा अलमीरा का मतलब होता है अलमारी। अलमीरा अलमारी। किचन किचन का मतलब होता है रसोई। किचन रसोई। सो सो का मतलब होता है इसीलिए। सो इसीलिए। दैट्स वाई दैट्स वाई का मतलब होता है इसीलिए। दैट्स वाई इसीलिए। बिकॉज़ बिकॉज़ का मतलब होता है क्योंकि। बिकॉज़ क्योंकि। बट बट का मतलब होता है लेकिन। बट लेकिन। अबाउट अबाउट का मतलब होता है के बारे में। अबाउट के बारे में। देन देन का मतलब होता है फिर। देन फिर। मैनी मैनी का मतलब होता है अनेक। मैनी अनेक। हियर हियर का मतलब होता है यहाँ। हेयर यहाँ। देयर देयर का मतलब होता है वहाँ। देयर वहाँ। एवरीवेयर एवरीवेयर का मतलब होता है हर जगह। एवरीवेयर हर जगह।
नोवेयर, नोवेयर का मतलब होता है कहीं भी नहीं। नोवेयर कहीं भी नहीं। मोर, मोर का मतलब होता है ज़्यादा। मोर ज़्यादा। लेस, लेस का मतलब होता है कम। लेस कम। बिफोर, बिफोर का मतलब होता है पहले। बिफोर पहले। आफ्टर, आफ्टर का मतलब होता है बाद में। आफ्टर बाद में। ओनली, ओनली का मतलब होता है केवल। ओनली केवल। टुडे का मतलब होता है आज। टुडे आज। टुनाइट, टुनाइट का मतलब होता है आज रात। टुनाइट आज रात। यस्टरडे, यस्टरडे मतलब होता है बीता हुआ कल। टुमारो, टुमारो का मतलब होता है कल आने वाला। लास्ट नाइट पिछली रात। लास्ट नाइट का मतलब होता है पिछली रात। डे बिफोर यस्टरडे परसों बीता हुआ, मतलब परसों बीता हुआ। डे आफ्टर टुमारो परसों आने वाला, आने वाला परसों। डे आफ्टर टुमारो आने वाला परसों। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। फ्यू डेज एगो कुछ दिन पहले। फ्यू डेज एगो कुछ दिन पहले। नियर पास, नियर पास। फार दूर, फार दूर। पुल, पुल का मतलब होता है खींचना। पुल खींचना। पुश ढकेलना। पुश का मतलब होता है ढकेलना या फिर धक्का देना। प्रेस, प्रेस का मतलब होता है दबाना। प्रेस मतलब दबाना। ओपन, ओपन का मतलब होता है खोलना। ओपन खोलना। क्लोज, क्लोज का मतलब होता है बंद करना। क्लोज बंद करना। स्टिल या फिर येट का मतलब होता है फिर भी। स्टिल या फिर येट का मतलब होता है फिर भी। पीपल, पीपल का मतलब होता है लोग। पीपल मतलब लोग। आस्क, आस्क का मतलब होता है पूछना। आस्क पूछना। टेल, टेल का मतलब होता है बताना। टेल बताना। से, से का मतलब होता है कहना। से कहना। स्पीक, स्पीक का मतलब होता है बोलना। स्पीक बोलना। टॉक, टॉक का मतलब होता है बात करना। टॉक मतलब बात करना। आई, आई का मतलब होता है मैं। आई मतलब मैं। वी, वी का मतलब होता है हम या फिर आप कह सकते हैं हम लोग। वी हम या फिर हम लोग। यू, यू का मतलब होता है तुम, तुम लोग या फिर आप। यू तुम, तुम लोग या फिर आप। दे, दे का मतलब होता है वे या फिर वे लोग। ही, ही का मतलब होता है वह। ये हम ही जो है लड़के के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। और शी जो है हम लड़की के लिए यूज़ करते हैं। शी का मतलब वह और वो हम फीमेल के लिए या फिर लड़की के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। इट, इट का मतलब होता है यह। ये हम नॉन लिविंग या फिर एनिमल्स के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। इट मतलब यह। आवर, आवर का मतलब होता है हमारा या फिर हमारी। आवर हमारा या फिर हमारी। योर, योर का मतलब होता है आपका या फिर तुम्हारा। योर का मतलब होता है आपका या फिर तुम्हारा। देयर, देयर का मतलब होता है उनका या फिर उन लोगों का। देयर उनका या फिर उन लोगों का।
हिज हिज का मतलब होता है उसका या फिर उसकी, और ये हम यूज़ करेंगे मेल के लिए, ठीक है? और हर हर का मतलब भी होता है उसका या फिर उसकी, लेकिन हम ये फीमेल के लिए यूज़ करेंगे, ठीक है? हर मतलब उसका या फिर उसकी। इट्स इट्स का मतलब होता है इसका या फिर इसकी, और ये हम नॉन लिविंग और एनिमल के लिए यूज़ करेंगे, ठीक? चलिए आगे बढ़ते हैं। अस अस मतलब होता है हमें, अस हमें। मी मी का मतलब होता है मुझे, मी मुझे। देम देम का मतलब होता है उन्हें, देम उन्हें। हिम हिम का मतलब होता है उसे, ये हम मेल के लिए यूज़ करेंगे, ठीक? हर हर का मतलब होता है उसे, और ये हम फीमेल के लिए यूज़ करेंगे। वॉट वॉट का मतलब होता है क्या। हु का मतलब होता है कौन, हु कौन। विच विच का मतलब होता है कौन सा, विच कौन सा। वाई वाई का मतलब होता है क्यों, वाई क्यों। व्हेन व्हेन का मतलब होता है कब, व्हेन कब। हाउ हाउ का मतलब होता है कैसे, हाउ कैसे। हुज हुज का मतलब होता है किसका, हुज किसका। हुम हुम का मतलब होता है किसे, हुम किसे। वेयर वेयर का मतलब होता है कहाँ, वेयर कहाँ। वॉट फॉर किस लिए, वॉट फॉर किस लिए। वॉट एवर जो भी, वॉट एवर जो भी। वेन एवर जब भी, वेन एवर जब भी। फ्रॉम वेयर कहाँ से, फ्रॉम वेयर कहाँ से। विथ हुम किसके साथ, विथ हुम किसके साथ। एट व्हाट टाइम किस समय, एट व्हाट टाइम किस समय। हाउ मच कितना, हाउ मच कितना। हाउ मेनी टाइम्स कितनी बार, हाउ मेनी टाइम्स कितनी बार। हाउ लॉन्ग का मतलब होता है कब से, हाउ लॉन्ग कब से। दिस दिस का मतलब होता है यह। दैट दैट का मतलब होता है वह। दीज दीज का मतलब होता है ये। दोज दोज का मतलब होता है वे। एनी वन एनी वन का मतलब होता है कोई भी, एनी वन कोई भी। नो वन कोई भी नहीं, नो वन कोई भी नहीं। एवरी वन एवरी वन का मतलब होता है हर कोई, हर कोई। एवरीथिंग सब कुछ, एवरीथिंग का मतलब होता है सब कुछ। नथिंग नथिंग का मतलब होता है कुछ भी नहीं, नथिंग कुछ भी नहीं। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम अपनी अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.